कुरोनवारस से संक्रमितो व्यम्रुत्युदर का आकड़ा भले ही कम हो लेकिन इसके भैवेल लोगों की जान बचाने के लिए किये गे लोकडाउन से आज देश का बड़ातव का तनाव में अमीर हो या गरीर सभी चिंता में किसी को रोटी की चिंता है तो किसी को नोकरी की कोई धंदा ठब होने से परिशान है तो कोई भविश्य को लेकर तनाव में यहां तक कि जुग्यों जोपड़ों में घहने वाले तक किसी ने किसी चिंता में है लेकिन इन सब से अलग है कैसा वर जो है आवेत राशती में भी मस्त है जिसमें लाखों लोग सेवा कर रहे हैं धरम भी कमा रहे हैं और करम भी बना रहे हैं ना कोई भै हैं ना कोई चिंता बल्कि सेवा पाकर खुशी से फूले नहीं समा रहे हैं और वो है रादा स्वामी सस संक्रमित लोगों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है एक दिन में अमेरिका में एक हजार लोगों के मरने की खबर सामने आई है वही देश में भी पिछले दो दिनों में 90 से ज्यादा मोते हुई है और 800 से ज्यादा लोगों के संक्रमित होने की पुस्टी हुई है पिछले ढ़ाई सप्ताहा से पुरा देश लोक टाउन है दावे के जा रहे थे कि 14 दिन में वाइरस का असर खतम हो जाएगा सावधानी के तोड़ पर 21 दिन का टाइम लिया गया था लेकिन 21 दिन पूरे होने को है संक्रमितों की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है राजे सरकार ने सभी होट स्पोर्ट पर कर्फ्यू लगाया है क्योंकि यही एक अंति मूपाय सरकार के पास बचा है विशेश अगे कह चुके है कि यदि समय रहते लोक्टाउन ना किया होता तो देश के हालात बहुत खराब बलकि इचली और अमेरिका जैसी हो सकते थे रोसाना पूजा नमाज पार्ट करने वाले मंदिर मस्चित कुर्दुवरा जाने वालों के लिए आज सब दरवाजे बंद हैं लेकिन इसी बीच-कुछतर आज भी गुले हैं जो ना केवल हजारों लोगों की जिनकी बचाने का काम कर रहे हैं बलकि लाकों लोगों का पेट भणने में सरकार की मदद कर इंसानियत को बचाने में चुट है उनमें से सबसे पहले नमबर पर है रादा स्वामी ससंग्यास जी जी हां यहां के परबंदन देकर सेवा भाव देकर हर कोई हैरान है और सबसे मैंतबुन बात है कि इनके पीछे खड़ी है उनकी रुहानी ताखत जो रोज नहीं उज्जा भरती है और खुद इनके बाबा जी है यानि की बाबा गुरिंदर सिंग डिल्लू है जो अपने सेवादारों को दर्शन देकर उनके होसलों को बुलंद करते हैं यूँ तो देश में तांत्रि वे जोची की भर्मार है लेकिन किसी ने भी इस बिमारी को लेकर ना कोई खोशना की है ना ही कोई उपाया बता रहा है सभी की दुगाने बंध हैं लेकिन जिनोंने कभी ना तो कोई घोशना की है ना कभी किसी को भखाया बल्कि हमेशा लोगों को पाखंड वे बुरायू से बचाया ही बचाया है कई बार कुछ लोग पाखंडियों के चक्कर में इनकी बड़ी आलोचना करते दिखे गए हैं रोजाना करीब एक करोड से ज़्यादा लोगों का खाना परती दिन बनाया जा रहा है जादतर पर शासन की दौरा ही वित्रित के जा रहा है जैसा कि आप देख रहे हैं ये है राधास्वामी ससंग व्यास के मुझ्छाले जो पंजाब के व्यास में इस्थित है यहां रोजाना सवाल लाक लोगों का भोचन बनाया जा रहा है देखे कितने सफाई से खाना बन रहा है कैसे मशीनों से पहले आंटा गूदा जा रहा है फिर मशीनों से रोटिया एवं पूरी तयार की जा रही है किस तरह मसाला चावल तेयार के जा रहा है और देखे कितने सफाई से अचार के साथ पैक भी किया जा रहा है और बाद में सिवदार बड़े ही अनुशासन से गाडियों में लोड भी कर रहे है इसी तरह देश भर में करीब से एकड़ो सतसंगरों में ऐसे ही खाना बनाया जा रहा है और खास बात तिये है कि यहाँ खाना बनाने पैक करने और ढोने में जुटे हजारों लोग ना तो ध्याडी के है ना ही कोई प्रोफेशनल बलकि यह सब सतसंगरों के नियमित सेवदार है जो कि निस्वार्थ भाव से सेवा करते आ रहे है और यह सेवा करके इनको कितनी खुशी मिलती है इसका अंदाजा नहीं लगा सकते यह तो इनका दिल ही जानता है क्योंकि इसे यूँ भी समझ सकते है कि जो सेवदार यहां नहीं आए अथार्थ जिने सेवा नहीं मिली वो सेवा पाने के लिए लगातार तडफ रहे है इस बात से आप इनकी भावनाओं और खुशियों का अंदाजा लगा सकते है हाला कि ऐसे समय में जब लोग दहशत और डर के साई में जी रहे है और यह सेवदार सेवकर के मजे में है क्या यह आसान है बिलकुल नहीं लेकिन इसके पीछे रुहानी ताकत मतलब पूझे बाबाजी का आशिरवात लगातार इन्हें मिल रहा है जो इनके अंदर unlimited खुश्य भरता है और यह भी जानकारी मिली है कि बाबा लगातारा लग सत्संगरों में जाकर नै केवल संगत को दर्शन दे रहे हैं बलकि उन्हें अपने मुखारविंद से अम्रेत रुपी वचनों से निहाल भी कर रहे है कितने मधूर वे रुखाने दिवे वचनों की वर्शा करते हैं आईए आपको सुनाते हैं एक वीडियो कुछ समय पहले मौका मिला आपसे मिला आपका आपकी जिन्दगी सादगी देखकर हम सारे बहुत परसंद हुए और इच्छा यही होती है कि जहांभी जाएं वहां से कुछ ना कुछ सीख के लाएं आपने सेवा की बात की सेवा भावना की बात है हम आम तोर पे समझते हैं कि किसे धरमस्थान के उपर जाकर कुछ करना वो सेवा है जो भी काम आप निश्कान होके करेंगे वो आपकी सेवा बन जाएगे किसी का सहारा बने, किसी का दुख दर्द बांटें ये जरूरी नहीं है कि सिर्फ किसी धरमस्थान पे ही जाके जहां मर से और ये कार्या बहुत अच्छी तरह से आप सब निभा रहे हैं देश में जब भी कोई ना कोई मुश्कल आती है तो सबसे पहले आप वहां खड़े होते हैं तो इसलिए हम लोगों को तो सीखना चाहिए जहां तक परमारत की बात है परमारत में कोई बड़ा नहीं तो कोई छोटा नहीं परमारत मीं सब एक जैसे हैं फरक सिर्फ पहचान का है अगर हम किसी को शिक्षा में या किसी भी काम काज में किसी को अपना गुरू मानते हैं वो सिरफ इसलिए कि हम सोचते हैं कि उससे हम कुछ सीख सकते हैं तो परमारत में भी वो एक उधारन बन के आते हैं जिस वकत से मालिक ने हमें इनसान का जामा बक्षा है हमारे हर एक में वो ताकत रखी है कि हम उसके जैसे बन सकें अब क्योंकि निचली जूनियों से आए है अब इन निचली जूनियों के परभाव हमारे पेहावी है इसलिए ये काम, क्रोध, मो, लोब से अभी हमें उलजना बढ़ता है तो वो एक उधारन बन के आते हैं कि अपने उधारन के जरीए हमें दिखा सकें, सिखा सकें कि हमने मन को कैसे काबू करना है कैसे उस निशकाम भावना के साथ एक दूसरे की मदद करनी है और अपने आपको मालिक के लाइक बनाना है इसलिए परमारत में मालक ने रुहानियत की दौलत सभी में रखी है भीका जी एक महात्मा हुए हैं आपने फरमाया था भीका भूका को नहीं सबकी गठडी लाल गिरहे खोल नहीं जानते ताते भाय कंगार के मालक ने तो सबको रंग में रंगा हुआ है किसी भी मख़ब के हो किसी भी धरम मालक एक है और भगधी एक की करनी है हम अनेकता में फसके हमने अतने मखब अतने धरम पता नहीं जब से इन्सान होश संभालता है सब कुछ बांटना शुरू कर देता हमने अपने आपको प्रांट के रख लिया इसलिए अगर सची भावना होगी अपने अंदर प्रेम और प्यार जागरित करेंगे दूसरों की मदद करेंगे माले की जरूर बक्षिश हो और उसकी बक्षिश के साथ हम सिर्फ अच्छे सेवक ही नहीं बन सकेंगे मगर उसके लायक भी बन सकेंगे की लोड है कि हम अपने सच्चे देश पहुंच सकेंगे और यह होगा जब आप एक जुट होके उस सेवा में लगेंगे जिसका पहले ही आप इतना अच्छा उधारन है जब मैं नागपुर में गया तो मैंने इनकी रहनी देखी इनका कमरा देखा हमें तो बहुत कुछ है से सीखना तो बजुर्गों का शीरवाद रहे जी हाँ जैसी के आपने सुना ये वही ताकत है जिसे सुनकर सेवादारों का पोसला आसमा चुने लगता है देखे एक और रिपोर्ट राधा स्वामी सत्संग ब्यास के ये सत्संग घरों में केवल खाना ही नहीं बन रहा बलकि यह बड़े आइसोलेशन केंद्र भी बनाए गये है यह यू कहे के इनसे बड़ा इसोलेशन केंद्र उतर भारत में नहीं है हर्याना पंजाब, यूपी, दिल्ली, उत्राखन के सत्संगरों में किये गए इंतिजाम अब तक के सारी इंतिजामों से बहतर और सुरक्षित है हर्याना यूपी के सत्संगरों में हजारों लोगों को एकांतवास कौरंट चाइन करके रखा गया है हरियाना पंजाब से पलायन कर आए, एक हजार से ज्यादा लोगों को अकेले सहरनपूर के ससंगर में रखा गया है जहां उनके रहने के अलावा तीनों चाइम खाने, पीने की सबी सुविधाओं के साथ साथ सुबा शाम टहलने, योग प्रणायाम, टीवी स्क्रीन पर अध्यात्मिंग भजनवे, साकारात्मक उर्जा से प्रेरित करने वाले वीडियो दिखाये जा रहे है जिससे महारे रहे लोग हैरान होने के साथ आनंदित है वही से संखरों में आने जाने वाले बड़े-बड़े अधिकारी यहां के प्रभंदनों को देखकर आश्चारे चकित है और जाते वक्त सेवादार का धन्यवाद तो करते ही है बलकि कई तो रादास्वामी भी बोल उठते है यहां आने जाने वाले लोगों में चाहे वो अधिकारी हो या करमचारी या फिर यहां लाकर एकांतवास में रखे गए प्रवासी सभी की एक ही इच्छा है कि अब तो बाबजी के दर्शन हो जाए लेकिन यह इतना आसान नहीं तब तक जब तक बाबजी ना चाहे यह हमने ही रोहानियत का फलसफा कहता है कि गुरू हो या भगवान जब तक वह मोज में आए तो वह किसी को खुद अपने पास बुला लेता है या फिर खुद भक्त के पास चला जाता है जब तो पाने ही देटा